यस फ्रेंड्स, ये छोटा सा एक यूनिट था आपके इसमें ना, चैप्टर 10 में मैंने आपको बताया था वर्किंग कैपिटल। तो वर्किंग कैपिटल के बाद आपको आता है कि Financing of Working Capital क्या रहता है, मतलब ना एक 1974 में एक स्टडी ग्रुप बनाया था रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने under the chairmanship of mister P L Tandon, तो उसको बोलते हैं टंडन कमेटी, राइट। तो टंडन कमेटी बोलती है नहीं भाई आपको हम बैंक आपको पूरा फाइनेंस नहीं करेगी, राइट, आपको 100% बैंक आपको वर्किंग कैपिटल के लिए फाइनेंस नहीं करेगी। उन्होंने तीन रूल बनाए थे। पहला था maximum permissible bank finance is, first rule था 75% of current assets minus current liability, जो भी आपका current assets minus current liabilities रहेगा उसका 75% मीन 75% ऑफ आपको वर्किंग कैपिटल आपका मिल जाएगा। 75% ऑफ आपका वर्किंग कैपिटल आपको फाइनेंस मिल जाएगा, that is the one rule. Okay, second था 75% of current assets, 75% of current assets minus current liabilities. पहले 75% ऑफ करंट एसेट्स निकालो, उसमें से करंट लायबिलिटीज माइनस करो। थर्ड आपका था 75% of current assets minus core current assets. अब ये कोर करंट एसेट्स भी आपको मॉड्यूल में दे रखा है और आपको क्वेश्चन में दे के रखेगा कि what is the core current assets permanent type, उसमें से आप करंट लायबिलिटीज को माइनस करिए। ओके, तो एक एग्जाम्पल भी उसमें दे रखा है मॉड्यूल में, राइट। पर अगर बाई चांस अगर एग्जाम में आ जाता है तो आपको सिर्फ यही तीन रूल याद रखने हैं। पहला वो बोलता है कि what is the maximum permissible bank finance as per Tandon committee या पीएल टंडन कमेटी। मैं मैक्सिमम बैंक का जो परमिसेबल फाइनेंस रहेगा वो 75% of current assets minus current liabilities, that is the first method. 75% of current asset then minus the current liabilities, that is second. और 75% ऑफ करंट एसेट्स, उसमें से पहले कोर करंट एसेट्स को माइनस करिए, उसका 75% लेके देन करंट लायबिलिटीज आप माइनस कर दीजिए। तो इतना एकदम सिंपल है। बाई चांस अगर आता है, एक एग्जाम्पल भी मॉड्यूल में दे रखा है, वो आप जरा देख लेना तो आपका काम हो जाएगा, इसमें और कुछ इतना ज़्यादा नहीं है। Okay, thank you.